कि यदि आपका पेट खराब है तो आपको यह समझना होगा कि उसके पीछे क्या समझ्चा है क्या कारण है बहुत सारे लोगों का पेट खराब है और कुछ से भी नहीं बता कि उसका क्या कारण है बहुत सारे लोगों के अंदर ये एक बहम रहता है कि पेट में कोई बीमारी तो नहीं है पेट में कोई बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है टीवी कैंसर तो नहीं है या फिर कुछ बड़ी बीमारी का जो बहम है वो बढ़ जाता है तो यदि आपका पेट खराब है तो आपको तो उस समझ्या को समझना होगा, ढूनना होगा, उस cause को find out करना होगा. बहुत सारे लोगों को आजकल देखा गया है कि डाइजेस्टिव, functional digestive problems हैं. मतलब भूप का प्रपर ना लगना, खाने का अच्छे से ना पचना, पेट का अच्छे से साफ ना होना, functional weakness बने लेना, या पूरे दिन कभी bloat महसूस करना, कभी हलका फुलका pain आजाना, कभी मतलब ऐसा feel होना कि जैसे vomiting होगा, तो बहुत सारी चीज़ों के साथ हम जी रहे हैं और बहुत सारी चीज़ों की आदत हमने डाल ली है. तो ना तो आपको उस समझ्या के साथ जीने की आवशक्ता है और नहीं आदत डालने की आवशक्ता है. यदि आपका pain खराब है तो उसको समझने की आवशक्ता है, क्योंकि pain खराब होने के पीछे कुछ common cause हैं को सभी के साथ होते हैं, और कुछ कॉस को यदि हम समझ लें तो फिर उसको हम काफियत तक ठीक कर सकते हैं यदि आपका भी पेट खराब है और आप फील करते हैं कि आपको IBS है या IBD है या IBC है या आपको लीकी गड़ है या आपको इंडाइजेशन है या अपच है आपको या फिर कॉंस्टिपेशन का भज जैसी प्रॉब्लम है और उसके कारण आपकी क्वालिटी ओफ लाइफ डिस्टर्ब हो रही है आपका इमोशनल है तापका मैंटल है तापका फिजिकल हैल्थ यदि परभावित हो रहा है उससे यदि आपको फूकस करने में कॉंसंटेट करने में परफॉर्म करने में प्रॉब्लम हो रही है क्वालिटी ओफ लाइफ पर भावित हो रही है तो फिर ये वीडियो आपके लिए है आप इसको देखिए समझेए अपने फ्रिंट के साथ सहर करिए यदि चैनल पर आप नए है तो चैनल को करिए कि आपकी तरफ से हमारे लिए एक मोटिवेशन है एक ब्लैसिंग से मैं आपका दोस्ट सुनील कुमार और आप देख रहे हैं डॉक्टर कुमार एजूपीशन क्लिक आइप बोस्ट्रीट इन क्लिनिकल माडिस्न दे मैटाबोलिक साइंस लास्ट टू डिकेट से साउ कि आपको देंगे उसका पॉस भी आपको देंगे लेकिन सबसे पहले आपको कुछ बुन्यादी बाते हैं पीट खराब होने के पीछे जो रूट काउज होता है उसको समझना होगा यदि आपकी पूर जियाई मोटलिटी है यदि आपका इंटेस्टाइन स्लो हो गई है का absorption, distribution, excretion का जो काम है वो आपकी intestine का है और कई बार ये देखा जाता है कि आपकी GI मोटलिटी जिसे हम आतों की ये पीट की speed भी कहते हैं वो काम हो जाती है तो उसकारण आपको indization, पेट फूलना, पेट दर्ट इस तरह की कुछ समझ्चा है रिबोर्ट हो सकती है, constipation report हो स कि आपके खाने में बहुत ज़्याद है ओली, spicy food है, बहुत ज़्यादा, फैट है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सुगर है और बहुत ज़्यादा पैक फूलना प्रवाइब की कमी है और फाइब की कमी से भी आपका digestion directly प्रवावित होता है उससे फिर पेट की मदद मिलती है आपको खाना थोड़ा सा मीठा और मर्च लगता है तो आपका जो एंजाइन है यानि जो सलेवा है सलेवरी क्लेंट से जो निकलता है उसका डाइजेशन में बहुत इंपोर्टेंट रोल है और आपके पेंक्यारेटरिस जूस और आपके एंजाइन और आपका बाइल से निकलने वाला बाइल टक्त से निकलने वाले जो जोसेज हैं जो एक्टिवेट डाइजेशन में मदद करते हैं इन सब के कारण भी इन सब की कमी के करण भी आपको यह प्रॉब्लम साती है पूर स्लीप कॉरेटी यदि आप अच्छी से पूरी नीन नहीं लेते है और आपकी नीन की क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है यदि आपको स्लीप डिप्रविशन है या आपकी स्लीप बार बार टूटती है डिस्टर होती है तो उससे भी आपकी डाइजेशन पे डारेक्ली फर्क पड़ता है लो एक्सराइज यदि आप कोई बयायाम नहीं कर स्वास्त के बारे में या तो आप बहुत जादा मतलब फिगर मंद हो जाते हैं पेट के स्वास्त के बारे में या फिर आप बहुत जादा लापरवा हो जाते हैं या फिर एक चीज को पपड़के आप रिपिटिशन में लगे रहते हैं उससे आपको सेरोटारिन डोपामाइन का जो नियूरो टांस्मिटर्स हैं जो हमारे ब्रेन को रेगुलेट करते हैं और ब्रेन गट को कनेक्ट करन हैं इंजाइटी, स्ट्रेस, फियर, OCD होता है लेकिन हम उसे पीट की तखलीप माल देते हैं और पीट की फिजिकल सिंटम्स के रूट में हम डॉक्टर के सामने उसको प्रेजेंट करते हैं थायरोक्सिन ग्लेंड या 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 आपका थायरोक्सिन सोगियम यानि थायराइड जब होता है तो हेरफॉल होता है कुछ लोगों को डाइजस्टिप प्रॉब्लम्स आते हैं और कुछ लोगों को कुछ लोगों को बढ़ जाता है यह सब एक मेटाबॉलिक चेंज पैता करती है थायराइड ग्लेंड उसके कारण भी आपको की जी आई मोटिलिटी होती है कुछ आटो-इम्यून डिसीज हैं जिसके कारण मेटाबॉलिक चेंज आता है और मेटाबॉलिक बॉन्ड डिसीज रिपोर्ट होती है जिसमें कि आपका डॉप्स में मुसल्स में और जॉइंट मेयर बॉन्स के अंदर स्वेलिंग और इंफ्लमेशन इस्टिफनेस में दर क्रेम्स आपको मैंसोस हो सकते हैं तो यह सब आपके डाइजेशन को आपकी जियाई विटिलिटी को आपकी गट हैल्फ को प्रभावित करते हैं और यदि आप लगातार स्टेस एंजाईडी डिप्रेशन में बने रहें और आप फिर साइकोसिस के साथ जीए तो प्रभाव लेजिए ग्रीन रेड वेजिटीविल्स खाये पूरी अच्छी नीद लेजिए और पॉजिटिव रहें और बिदाउट अप्रस्क्रिशन कोई भी दवाई आप अपने गट में मत डालिए उसका सोरसायल बाय दिखो, हमोपैथी हो या मॉर्टन माटशन हो या म